चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये आपका POLITICAL SCIENCE का चैप्टर है PREAMBLE OF THE CONSTITUTION, यानी संविधान की प्रस्तावना। तो कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो भी पॉइंट्स थे आपके, जो लक्ष्मीकांत जी की बुक है भारत की राजव्यवस्था, उससे मैंने ये सारे नोट्स तैयार किए हैं। तो आपको पूरे चैप्टर को पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप सिर्फ पूरे चैप्टर का एक हम लोग रिव्यू करना चाहें तो वो सारे पॉइंट्स मैंने यहाँ पे कवर किए हैं। अगर आपने सारे पॉइंट्स देख लिए तो मुझे नहीं लगता कि इससे कहीं भी कुछ भी बाहर आपके क्वेश्चंस पेपर में आएगा, ठीक है। तो पहला पॉइंट देखते हैं जल्दी से। देखिए, सर्वप्रथम अमेरिका में संविधान की प्रस्तावना को प्रस्तुत किया गया था। सेकंड नंबर है कि एन ए पालकीवाला ने प्रस्तावना को संविधान का परिचय पत्र कहा। थर्ड पॉइंट है आपका, प्रस्तावना को 42 ए यानी बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 द्वारा संशोधित किया गया था और इसमें तीन शब्द आपके जोड़े गए थे, समाजवादी, अखंडता और धर्मनिरपेक्ष, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आप। नेक्स्ट पॉइंट है आपका कि हमारे प्रधानमंत्री जो थे, प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा 13 दिसंबर 1946 को प्रस्तावना प्रस्तुत की गई थी और 22 जनवरी 1947 को संविधान सभा ने इसे स्वीकार किया था, ठीक है। अगला पॉइंट देखते हैं कि भारत संयुक्त राष्ट्र का सदस्य कब बना, 1945 में बना था। फिर पॉइंट नंबर सिक्स है कि तीन तरह के राज्यों को अपनाया गया, मतलब कि राज्य कितने हम तीन तरह में बांट सकते हैं, नास्तिक राज्य, सैद्धांतिक राज्य और धर्मनिरपेक्ष राज्य। नास्तिक राज्य जो किसी भी धर्म को ना मानता हो, किसी भी धर्म को फॉलो ना करता हो। सैद्धांतिक राज्य वो है जिसमें एक पर्टिकुलर धर्म माना जाता है, जैसे पाकिस्तान में इस्लाम को लोग फॉलो करते हैं तो वो आ जाएंगे आपके सैद्धांतिक राज्य। इसी तरह से बांग्लादेश इसका एग्जाम्पल है। थर्ड है आपका धर्मनिरपेक्ष राज्य, जैसे अपना भारत, अमेरिका की, मतलब कि सिख भी है यहाँ पे, इस्लाम भी है, हिंदुज्म भी है, पारसी वाला भी धर्म है, तो मतलब कि अलग अलग धर्मों को यहाँ पर मान्यता प्राप्त है। तो अमेरिका और भारत इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे, ठीक है। अब हम देखते हैं पॉइंट सेवन कि लोकतंत्र दो प्रकार के होते हैं, एक होता है प्रत्यक्ष, एक होता है अप्रत्यक्ष। तो प्रत्यक्ष में क्या होता है, प्रत्यक्ष में होता है जैसे इसका एग्जाम्पल है कि स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड में क्या है कि अगर जनता को जिसको चुनना है तो डायरेक्ट चुनता है, अगर उसे निकालना है तो रेफरेंडम के द्वारा क्या करता है कि सा, सारा लोगों का क्या एक साथ वोट होगा, और अगर वो अपने नेता को पसंद नहीं कर रहे हैं तो अगर उन्होंने वोटिंग के बेस्ड पे उसे तुरंत अगले दिन बाहर निकाल लिया जाता है, उसे अपना रिजाइन देना पड़ेगा। तो इस तरह की व्यवस्था को हम बोलते हैं प्रत्यक्ष लोकतंत्र। जबकि अप्रत्यक्ष लोकतंत्र जैसे कि अपना भारत, भारत में क्या करते हैं कि हम लोग क्या करते हैं, पहले चुनाव होते हैं, फिर जो प्रतिनिधि चुन के जाते हैं वो हमारे प्रधानमंत्री को चुनता है। तो इस तरह की प्रणाली को हम लोग क्या बोलते हैं, अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। चलिए आगे देखते हैं।
जो आपका अप्रत्यक्ष लोकतंत्र होता है, इसे इसका दूसरा नाम क्या है, प्रतिनिधि लोकतंत्र भी बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे हम लोग अपने प्रतिनिधि को चुनते हैं जनता के द्वारा, ठीक है। फिर ये दो प्रकार के होता है, एक संसदीय और एक होता है राष्ट्रपति के अधीन। तो भारत में कैसा चलता है, संसदीय प्रतिनिधि लोकतंत्र, ओके। फिर पॉइंट नंबर सेवन देखते हैं कि लोकतांत्रिक राज्य व्यवस्था दो प्रकार की हो सकती है, एक होती है राजशाही, एक होती है गणतंत्र। राजशाही लोकतांत्रिक राज्य व्यवस्था कहाँ है, जहाँ पे ब्रिटेन, जैसे कि इंग्लैंड, वहाँ पे क्या होता है राजशाही, मतलब कि वहाँ पे एक राजा होता है पर्टिकुलर, उसको एक पद प्रतिष्ठा प्रदान होती है। और गणतंत्र कैसा है, जैसा कि अपना भारत, ठीक है। फिर उसके बाद है पॉइंट नंबर नाइन की सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय को 1917 में रूसी क्रांति से लिया गया है। तो ये आप याद रखोगे कि सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय को हमने रूसी, रूस से लिया हुआ है, ठीक है। स्वतंत्रता, समता और बंधुत्व को कहाँ से लिया है, फ्रांस से लिया हुआ है, 1789 1799 ईस्वी से लिया गया है, ठीक है। फिर प्रस्तावना, अब एक मेन मुद्दा आता है कि क्या प्रस्तावना संविधान का भाग है या नहीं है। तो देखिए यहाँ पे दो केस थे, एक बेरूबाड़ी का केस था 1960 में, तब उच्चतम न्यायालय ने, उच्च न्यायालय ने बोला कि नहीं, ये प्रस्तावना जो है संविधान का भाग नहीं है। लेकिन बाद में 1973 में केशवानंद भारती, जो कि केरल का एक केस था, उसमें उन्होंने स्वीकारा कि नहीं, प्रस्तावना जो है वो संविधान का भाग है। तो ये आप दो इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखोगे, ठीक है। फिर अब 11 नंबर का पॉइंट है कि अनुच्छेद 368 के तहत, अच्छा ये ये पॉइंट किससे रिलेटेड है कि अगर आपको प्रस्तावना में संशोधन करना है तो क्या यह पॉसिबल है, क्या यह संभव है? हाँ बिल्कुल है। ये किस अनुच्छेद के तहत होता है, 368 के तहत हम क्या कर सकते हैं, प्रस्तावना में संशोधन कर सकते हैं। हाँ, लेकिन अब तक का स्वतंत्रता से लेके अब तक केवल एक बार ये संशोधन हुआ है, बयालीसवां संशोधन, जो कि 1976 में हुआ था, जिसमें कि हमने अपने तीन शब्द जोड़े गए थे, ठीक है। तो ये था आपका पूरा Preamble ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, यानी भारत की प्रस्तावना से जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट थे लक्ष्मीकांत जी की बुक से, वो सारे मैंने कवर कर दिए हैं। आई होप आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी और थैंक यू. अगर आपको चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे करें और प्लीज़ वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें। Thank you.